जे योगोर हाडू मेरे जितने भी सादक सादिकाय भाईवेदें सभी को मेरा प्रणाम श्युकर हो मैं तंत्रिक शाइदास काफी लंबे समय के बाद फिर से वीडियो आप सब के लिए बना रहा हूँ बहुत लोग की ज्यादा मांग पे आज डचक बीर की सादन सम्मंदित कुछ जानकारी आप सब के सम्मुक्स प्रस्तूत करूँगा और ये सादना की प्रामुख क्या लाब होता है वो भी आप सब को बताऊँगा और ये सादना को आसानी से सिद्ध किया जा सकता है या नहीं वो भी मैं आप सब को बताऊँगा और इन सादना के बिधी के बारे में बताऊँगा सबसे पहले ये सादना कोन-कोन कर सकता है दिखिए ये साधना ओरत जो बच्चे बात करने लाइक हो वो भी कर सकता है जो बूढे अपने जुबान हिला के बात कर सकते हैं वो भी कर सकते हैं बाकी तो आम इंसन करी ही सकता है, हर को ये साधना कर सकता है, बच्चे, बूढे, ओरत, सबसे पहले ये साधना एक साधक को करना क्यों चाहिए, या एक आम इंसन को ये साधना करना क्यों चाहिए? लोग साधना इसलिए करते हैं उनकी कुछ न कुछ चाहत रहता है चाहे वो सांगसारिक सुक सम्मदित हो या चाहे वो भोतिक सुक सम्मदित हो या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उमर होने के बाद मक्ष की रास्ते में जाना चाहते हैं मोक्ष प्राप्त के लिए प्रायस करते रहते हैं हमारा जो यहां विशे बस्तु है ये साधना संगसरिक और भोतिक सुक प्राप्ति के लिए किया जा सकता है कोई भी ये साधना कर सकता है सबसे लोगी ये साधना की क्या-क्या लाब होता है उस विशे में थोड़ा सा बारतलब कर लेते पहले तो ये सोम्य साधना है जब ये बीर आपके सामने प्रस्तुत होता है सम्मुक्स खड़ा होता है तो लगता है एक सांत इंसान खड़ा है, ना कोई सोर सरावा, ना कोई ज़्यादा ड्राबनी आवाज, ऐसा कुछ भी नहीं होता है ये साथना में, क्यों? ये बीर को एक समय पे स्थ्राप मिला था, किस से? एक यक्षण इसे, ये बीर लोगों की जितनी सहबाय करेगा, ये उतनी स्थ्राप से मुक्ति मिलेगा इसको, और इसकी अर्ध गती, उर्ध गती में परिवर्तन होगा, जो इसकी गती निचे की ओर होता है, वो उपर की ओर होगा, फिर इस बीर को उस योनी से मुक्ति मिलेगा, सबसे पहले इसकी जो साधक होते हैं, जो भी बीर की साधना करते हैं, उनको मैं बता देता हूँ, बीर हर तरह की कारिया करने में सक्षम होते हैं, लेकिन हर एक बीर मुखे तो बाबन बीर का जिकर किया जाता है सनातन हिंदु धरम में लेकिन हर एक बीर के पास अलग-अलग तरह की सक्तिया रहता है और कुछ बीर अलग-अलग सक्तियों में महारत हासिल करते हैं और अलग-अलग कारियों में महारत हासिल करते हैं लेकिन ये बीर एक सादक के लिए, अपने सादक के लिए सटकरम कर सकता है, सटकरम क्या होता है? मारन, मोहन, बसिकरण, उच्चाडण, बिद्वेशन, स्तंभन, आखिर में संतिकरम. अपने साधक को ये समाज में प्रतिष्ठित दिलाता है प्रतिष्ठित व्यक्ति के रूप में प्रतिष्ठित इंसान के रूप में ये हमेशा अपने साधक को खड़ा रखता है धन, धान्य, व्यपार, सम्रुद्धी, सम्मान इन सब चीजों से अपने साधक को हमेशा परिपूरुने रखता है सबसे बड़ा खास बात है ये अपने साधक को चोबी सो घंटा सुरक्षा देता है कभी भी इनके साधक जो व्यक्ती डचक बीर को सिद्ध कर लेता है उसके पस्चाद किसी भी तरीके के दुरगटना, किसी भी तरीके का बीमारी नहीं आता है क्योंकि ये बीर आनहीं नहीं देता है और इनकी साधक कोई भी ब्यापार करते है या ब्यापारी हो तो उनके तो लोटरी लग गया समझ लो क्योंकि ये दिन दूगनी चार्चोगनी व्यपार को बढ़ाता रहता है खास बात ये है ये सादक गड़ादन बताता भी है और निकाल के भी लाके देता है लेकिन कहीं से पेशा चोरी करके नहीं लाके देता है यह कहीं गड़ा हुआ धन है तो अपने सादक का बताता है पेशों की जरुवत पढ़ने पर अपनी सादक की और वो निकाल के दे भी देता है खास तोर पर यह साधना सादक या आम इनसान राज्य सुक प्राप्ति के लिए करते हैं राज्य सुक प्राप्ति या नहीं पहले क समय में राजनिती में ऊपर चरने के लिए या राजनिती में आगे बढ़ते रहने के लिए या समाज में किसी भी पद में पदभी और पाने के लिए यह साधना किया जाता है चाहिए वो आप MLA बनना हो MP बनना हो या कोई भी पद पाने के लिए यह साधना करते हैं रचक और ये साधक का ऊप्री बाधाrdh इलाज करता है और साधक की परिवार सगी संबन्नी का भी उप्री बाधा इलाज करता है यानी किसी पर भूत आ जाना या प्रह्त बाधा या कुछ भी हो वो वह इंलाज कर दिता है 10 कि मेरा एक सिश्यजे जो है महरीश्ट्र का है कुछ साल पहले उन्होंने डचक बीर साधना करके MLA बने इसके बीसे में मैंने ये वीडियो ने इससे पहले की वीडियो में भी चर्चा किया था जिकर किया था खास तोर पर ये राज्ये सुक धन्दोलत समाज में प्रतिष्टित और ये सुरक्षा प्रदान किलने के लिए माहिर होते ये बीर डचक बीर तो अभी तक उनकी साधना का लाब आपने सुने हैं साधना कितने दिन की होते हैं कि ऐसे किया जाता है उन सब विशे में चर्चा करते हैं ये साधना एक रात्री की होता है अमवस्या पूर्णिवा नबरात्री होली दिवाली चंद्रग्रहन के दिन कर सकते हैं सबसे उत्तम समय होता है चंद्रग्रहन उसके अलाब आप अमवस्या पूर्णिवा नबरात्री होली दिवाली को भी कर सकते हैं सिवरात्री को भी ये साधना किया जा सकता है यह साधना ग्यारा माला चप करने से सक्तिय आपके सम्मुक्स प्रस्तूत होता है एक सौम्मी रूप में इस साधना में ससकरित काले हकीक की माला का प्रयक किया जाता है साधना के समय रात्री 11 बजे के बाद ही शुरू हो सकता है बस्त्र काला आसन भी काला होता है दिशा जो होता है पस्त्री सामगरी पांच मिठाई रखना होता है प्लेट में एक धुबवती जगाना होता है एक सर्शो की तेल की दिया जगाना होता है एक गुलाब का ताजा फूल चाहिए होता है आप ये साधना सुखासन में भी बेटके कर सकते हैं या तो अचाहे तो आप सिधासन में भी बेटके कर सकते हैं कि मंत्र पूर्ण इसलिए नहीं बताया जागा क्यूंकि यह मंत्र कीलित है इस मंत्र को बिना जैगरित की मंत्र जाप करने से कोई लाव नहीं इसमें पहले दोक्षर आखरी दोक्षर बॉल देता हूं ओम हरीम हरूम हुम हीमफट बीच में मंतर मेंने छोड दिया गया इसमें आपको स्वेयम सिध्ध कोई भी व्यक्ती हमसे दिक्सा लेकर करता है और केसे केसे करना है पूर्ण बिधिविधन बताए जाएगा original समगरी हमारी तरफ से दिया जाएगा और साधना का पूर्ण विद्विद्विद्वन सिखाया जाएगा और केसे केसे सिद्धी हासिल किया जाते हैं सारे तोर तरीके सिखाया जाएगा और मंत्र जागरित करके दिया जाएगा बाकि इस तरीके के साधना जो पुरातन साधना है जो गड़वाले विद्या होते है जदर आजकल की समय में मिलता नहीं क्योंकि ये पुरातन विद्याओं में से आता है जे योगोरहर